साथियों, अपसे कुछ देर बाद, यहाँ, रे कुछ हपते महने लड़ सकते हैं, यहाँ सरजी प्रिफेक्चर में भारत के महान संत तिरुबल्लुबर जी की प्रतिमास थापित की जा रही है। और संत तिरुबल्लुबर जी ने कहा था, इंडरु पडुदिन पेरित उवक्कम तन मगईने चांडरोन एनकेत ताए। तमील भाषी वाले मित्र तो समझ गए, लेकिन औरों को बताता हूँ, इसका आर्थ बहुत ही मार्मिक है। और तिरुबल्लुबर जी ने सदियों पहरे ये ज्ञान हमें दिया है। इसका मतलब है, जब एक मा अपनी संतान की प्रसंसा एक विद्वान के रुपे सुनती हैं, तो मा को इतना आनंद होता है, मा इतनी खुश होती है, जितना उसके जन्म के समय भी नहीं हुई थी। याने संतान के जन्मत पर जितनी खुशी हुई उससे ज़्यादा खुशी अपने संतान की सभलता पर होती है मा के लिए कहा है और इसलिए जब आप विदेश में नाम कमाते हैं जब दुनिया आपकी प्रसंसा करती है तो मा भारती को भी वैसी ही खुशी होती है विदेशी धर्ती पर मा भारती को अपने रदे में रखने वाली मा भारती के हर संतान को मैं भारत का ब्रेंड एंबेसेडर मानता हूं आप भारत के राष्ट दूथ है मैं जानता हूं कि भारती ये कहीं भी रहे लेकिन अपना दिल भारत के लिए भी धड़कता है मैं अभी स्पेस की चर्चा कर रहा था और चिल्ला रहे थे आप लोग चंद्रयान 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 मतलब आप है यहां लेकिन दिल आपका चंद्रयान में लगा हुआ है इसलिए ही फ्रांस सहीद पुरिया पुरी दुनिया में फैला हुआ हमारा जो इंजिन डाइस्पोरा है उस इंजिन डाइस्पोरा ने रेमिटेंस का नया रेकॉर्ड बना दिया है आप लोगोंने नया रेकॉर्ड बनाया है बताओं बताओं आपको आपको पता नहीं है ना कोई बात नहीं आपके प्राक्रम के गीज भी मैं गाता रहता हूँ भारत दुनिया का पहला देश है जहां विदेश में रहने बाले भारतिय डाइस्पोरा के माध्यम से एन्यूवल रेमिटेंस सो बिलियन डॉलर को पार कर चुकी है और खुशी की बात है कि आपका ये योगदान निरंतर बढ़ रहा है लेकिन मेरा आपसे एक और आग्रह है मैं आपसे आग्रह तो कर सकता हूं न कहने में क्या जाता है मोदी थोड़ा पूठने के लिए आने वाला है मेरा आपसे आग्रह है आपको अब भारत में निवेश के लिए भी पूरे उच्छा से आग्रह आना होगा भारत अब अगले पचीस वरसों में विक्सित होने के लक्ष पर काम कर रहा है इसमें आपकी भुमिका भी बड़ी है आप जिस भी सेक्टर में काम कर रहे हैं उससे जुड़ी संभावनाओं को जरूर भारत में एस्ट्रोर करें आज हर इंटरनेशनल एजेंसी कह रही है कि भारत आगे बढ़ रहा है भारत ब्राइट स्पॉर्ट है भारत में इंवेस्टमेंट की अभर पूर्व अपर्चुनिटी बन रही है आप भारत में इंवेस्ट करिए और आप जो मैं जब कह रहा हूं न तो बाद में शिकायत मत करना कि मोदी ने तो बताये नहीं था अभी अवसर है और मैंने तो लाल के लिए से कहा था यही समय है सही समय है और जो जल्दी पहुँचेगा वो ज़्यादा लाब उठाएगा जो देर से आएगा वो इंतिजार करेगा अब मोका लेना कितना जल्दी लेना यह आप पर मैं छोड़ देता हूं साथ को इसलिए आईए और भारत में निवेश करिए